दोस्तों, अगर हमारे बाल कम उम्र में सफ़ेद हो जाएँ तो हमारी जो उम्र होती है ना तो वो दुगनी दिखने लगती है। ठीक है, हमारे चेहरे का सारा लुक ही गायब हो जाता है। आप अपने सफ़ेद बालों को छुपाने के लिए मार्केट वाला केमिकल इस्तेमाल करते हैं तो भैया आज से ही बंद कर दो। आज मैं आपके लिए एक ऐसा नेचुरल तरीका लेकर के आई हूँ, जो कि आपके सफ़ेद बालों को नेचुरल तरीके से काला करेगा और बिल्कुल जेन्युइन तरीका लेकर के आई हूँ, जो कि आपके बालों को कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, कोई भी चीज़ नुकसान नहीं करेगी। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने लिया है चुकंदर। तो ये चुकंदर आप देख रहे होंगे कैसा सूखा सूखा सा है। तो ये चुकंदर काफ़ी दिन से फ्रिज में रखा था, इसलिए आपको सूखा लग रहा है, लेकिन अंदर से तो ये आप देखिए हरा सा ही है है ना, कलर भी इसका निकल रहा है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके पास में चुकंदर ताज़ा है तो वो ले लीजिए, नहीं तो आप मेरे तरीके से ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप चुकंदर का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चुकंदर दोस्तों हमारे बालों के लिए इतना बेहतरीन है, ये आपके बालों में स्कैल्प का ब्लड सर्कुलेशन को तेज करेगा। चुकंदर में क्या होता है, विटामिन सी, ई और कैरोटीन होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, जो कि आपके बालों के जो सफ़ेद बाल होते हैं उनको ये काला करता है और काले बालों को क्या करता है, सफ़ेद नहीं होने देता है। यानी कि आपके बालों को नेचुरल हेयर डाई देने वाला है ये चुकंदर। और इसमें बहुत सारे पोषक तत्व हैं जो कि आपके बालों को सिर से लेकर लेंथ तक आपके बालों को ये रिपेयर करेगा, आपके बालों का पीएच लेवल बढ़ाएगा, आपके बालों में चमक लाएगा, आपके बाल जड़ से मजबूत होंगे, घने होंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया है, एक चम्मच चुकंदर का मैंने ग्रेट कर लिया है, ठीक है। तो मैंने चुकंदर को ग्रेट करने के बाद में अब इसको हमें क्या करना है, ये देखिए करीबन एक चम्मच है, पूरा नाप करके आप कम ज़्यादा ले सकते हैं। तो मैंने एक चम्मच चुकंदर को ग्रेट कर लिया, यानी कद्दूकस कर लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, कढ़ाई में डाल करके इसको हमें धीमी आंच में भूनना है, यानी कि रोस्ट करना है, यानी कि बिल्कुल सुखाना है, क्योंकि इसे हम अपने बालों में इस्तेमाल करने वाले हैं। और मैं बिल्कुल ऐसा नुस्खा बताऊंगी आपको, ऐसा तरीका बताऊंगी कि आप इसे एक बार तैयार कर लीजिए और बना करके रख लीजिए। आप अपने सफ़ेद बालों में जब इसको इस्तेमाल करेंगे, आपके सारे सफ़ेद बाल गायब हो जाएंगे। सच बता रही हूँ, जड़ से आपके बाल काले होंगे और नए बाल भी उगेंगे। आपके बाल अगर पतले हैं, रूखे सूखे से हैं, बेजान बाल हैं, सारी बालों की प्रॉब्लम ख़त्म। तो मैंने यहाँ पे चुकंदर को अच्छे से भून लिया है काला होने तक। अब इसमें हम डाल देंगे ये राई, यानी कि मोटी वाली सरसों। ये देखिए मस्टर्ड सीड्स, ठीक है, काली वाली लेनी है और बड़ी वाली राई लेनी है, छोटी नहीं लेनी है। मस्टर्ड सीड यानी इससे निकाला जाता है सरसों का तेल। तो इससे क्या होगा, जब हम राई को इसमें डालेंगे तो आपके बालों को शुद्ध सरसों का तेल मिलेगा। इससे अच्छा बेस्ट शुद्ध आपको कहीं नहीं मिलेगा। आप कितना भी मार्केट में महंगा से महंगा तेल ले आए जा करके।
इससे आपको शुद्ध तेल मिलेगा, आप मेरे तरीके से इसे यूज करिएगा। तो इन बीजों को हमें क्या करना है, यानी कि मस्टर्ड सीड्स को हमें क्या करना है, भून लेना है। जब इसको हम भूनेंगे ना तो इसमें से जो तेल होगा, जो ऑयल होगा, वो रिलीज होता है। चलिए, तो इसको हम धीमी आंच में भूनेंगे, बहुत तेज़ आंच में मत भूनिएगा, नहीं तो फिर ये जल जाएगा तो कोई मतलब का नहीं रहेगा। अब आप देखिए इसमें अच्छे से सारी चीज़ें भुन चुकी हैं, यानी चुकंदर भी और ये सरसों सरसों यानी कि मस्टर्ड सीड्स भी, दोनों चीज़ें भुन गई हैं, आप देख सकते हैं, और इसका तेल भी अच्छे से रिलीज हो गया है। अब इसको हम निकालेंगे एक कटोरी में, और कटोरी में निकालने के बाद में दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, दोस्तों मैं शेयर कर दीजिए, लाइक करना बिल्कुल फ्री है और मुझे इससे ये पता चलता है आपको वीडियो कितनी पसंद आई है ना। तो एक लाइक तो ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर कर लेना। अब यहाँ पर मैंने इसको डाल दिया है इमाम दस्ते में और इसको मैं पीस लूँगी। तो मुझे लगता है ये बारीक नहीं पिसेगा इसमें, तो हम क्या करेंगे, इसे मिक्सी के जार में डाल देते हैं। आप चाहो तो इमाम दस्ते में पीसेगा, मैंने इसलिए दिखाया है कि बहुत से लोगों के पास क्या होता है कि बच्चे बाहर रह रहे हैं तो उनके पास नहीं इतना व्यवस्था होता है, तो उस इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं इमाम दस्ते में पीस करके, ठीक है। तो इमाम दस्ते में हमने डाल करके इसको पीस लिया है, लेकिन अभी ये दरदरा है, तो आप चाहो तो इसको छान करके यूज कर सकते हैं। चलिए अब अगला प्रोसेस क्या करना है, सबसे पहले तो ये पाउडर हम इसमें पीसेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा दरदरा है, तो डायरेक्ट आप इसमें जो हमने भूना था ना, तो उसको आप डायरेक्ट मिक्सी के जार में डालिए और इसमें डाल दीजिए आप तेल सरसों का। तो करीबन हम इसमें आधा कप तेल डाल देंगे, आधा छोटा कप, ज़्यादा यानी कि जितना हमने बनाया है उतनी क्वांटिटी, आधा कप हम डाल देंगे सरसों का तेल, मस्टर्ड सीड यानी मस्टर्ड ऑयल। और अब इसके बाद इसमें डालेंगे हम नारियल का तेल। तो नारियल का तेल हमने करीबन तीन से चार चम्मच डाल दिया है। अब देखिए सारे पोषक तत्व तो इस हमें इस नुस्खे में मिल जाएगा। अब आप खुद सोचिए आपके बालों को क्या नुकसान करेगा, ये बताइए। फ़ायदा करेगा, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो यहाँ पे इसको क्या किया है, मैंने मिक्सी को चला दिया है। अब ये तेल अच्छे से इसमें यानी ये पाउडर और तेल अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें जो छिलका, जो मस्टर्ड सीड का छिलका होता है, तो उसको हमें निकालना है। तो हम क्या करेंगे, इसको छान लेंगे छन्नी से। तो ये बिल्कुल आपके बालों में बिल्कुल नहीं उलझेगा और आप इसे आराम से यूज कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए कितना बेहतरीन नुस्खा बन करके तैयार हुआ है। अब ये कौन कहेगा कि आपके बाल सफ़ेद रहेंगे, बिल्कुल नहीं रहेंगे। नेचुरल चीज़ें स्थायी रूप से फ़ायदा करती हैं। केमिकल वाली चीज़ें आपको तुरंत रिजल्ट तो देती हैं, लेकिन भैया आपका नुकसान बहुत कर देती हैं। कई लोगों की तो आंखें चली जाती हैं, कई लोगों को एलर्जी हो जाती है। इससे कुछ भी नहीं होगा, ना आंखें जाएंगी ना एलर्जी होगी, आपके बाल बिल्कुल जड़ से सफ़ेद होंगे। तो ये देखिए बिल्कुल स्मूथ आपका नुस्खा बन करके तैयार हो गया है। अब आप इसे भर करके किसी ए, ए शीशी में, कांच की शीशी में या प्लास्टिक की शीशी में भर करके इसको रख लीजिए और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता, इसको एक महीने, दो महीने आराम से रखिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। ये देखिए कितना स्मूथ सा बन गया है और कितना बेस्ट है, कितना ब्लैक है, कितना डार्क कलर आया है, क्योंकि इसमें चुकंदर का भी कलर आ गया है और इसमें जो मस्टर्ड सीड्स डाली थी उसका भी कलर है, ठीक है, और इसका ऑयल भी है। तो चलिए, आपने देखा इस नुस्खे में हमने चुकंदर का इस्तेमाल किया है और सबसे ज़्यादा सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है। हमने शुद्ध सरसों भी ले लिया है और सरसों का तेल भी ले लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, आपको लगा के दिखाते हैं। ये देखिए इनके बाल कितने सफ़ेद हैं और बिल्कुल बाल बिल्कुल खिचड़ा जैसे हैं। देखिए तो ऐसे कई लोगों के हो जाते हैं, जब आप केमिकल वाली चीज़ें लगाते हैं ना तो जो आपके काले बाल होते हैं वो भी आपके सफ़ेद हो जाते हैं। तो आप सबसे पहले जब इस नुस्खे को लगाएं तो अपने बालों को शैम्पू कर लें और उसके बाद में इसे अपने बालों की जड़ों में अच्छे से लगाइए। अगर आपके बाल जड़ से सफ़ेद हैं तो जड़ों पे लगाइए, लेंथ में भी सफ़ेद है तो लेंथ में भी लगा लेना, जैसे भी सफ़ेद हो, ठीक है। तो मैं आपको थोड़े से बालों में लगा करके दिखाऊंगी ताकि आप इसमें लाइव प्रूफ इसको देख सकें कि कितना असर करता है। अब मैं यहाँ पे अगर बात करूँ कि बहुत से लोग जैसे किसी शादी पार्टी में जा रहे हैं तो मैंने जो पाउडर बनाया था, तो आप क्या कर सकते हैं, आ, तेल के साथ में मिला करके लगाएंगे तो आपके बाल चिपचिपे हो जाएंगे, है ना। तो आप इसे क्या करें, एलोवेरा जेल में मिला करके इस पाउडर को लगा सकते हैं अपने बालों में और सुखाने के बाद में बालों को धो लेना। तो आप देखिएगा आपके बाल, बस धोना कि शैम्पू मत लगाना, धो लेना पानी से और बालों को पोंछ लेना। आप शादी पार्टी में जाइए, आपका एक भी सफ़ेद बाल नहीं देखेगा। अब यहाँ पे देखिए मैंने नुस्खा भी लगा दिया है बालों में अच्छे से और स्कैल्प भी, स्कैल्प देखे, देख सकते हैं आप बिल्कुल क्लीन है। बहुत से लोग कमेंट करते हैं स्कैल्प काला हो जाएगा, कहाँ हुआ आप देखिए, मैं तो सामने लाइव प्रूफ दिखाती हूँ, सारी चीज़ें लाइव प्रूफ दिखाती हूँ और इसीलिए वीडियो बड़ी हो जाती है, ठीक है। आप लोग कमेंट कर देते हो, उसी हिसाब से मुझे वीडियो बड़ी बनानी पड़ती है। तो ये देखिए पूरे एक एक सफ़ेद बाल कवर हो चुके हैं। आप बताइए इससे अच्छा क्या है। अब आप चाहें तो इसे आप डाई के रूप में इस्तेमाल कर लीजिए और अगर आप डाई के रूप में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप शैम्पू मत लगाना, तो आपकी ये छूटेगा नहीं, ठीक है। और स्थायी रूप से फ़ायदा चाहते हैं, यानी कि आप चाहते हैं हमेशा के लिए बाल काले हो जाएं, सफ़ेद बाल हो ही नहीं, निकले ही नहीं, तो आप इसको क्या करें, हफ्ते में दो से तीन बार इस्तेमाल करिए। इसको अपने बालों की जड़ों में लगा करके मसाज कर दीजिए अच्छे से, उसके बाद में तीन से चार घंटे के लिए छोड़ दीजिए और उसके बाद में आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ पानी से साफ़ कर लेना है। पानी से साफ़ करने के बाद में एक दिन के बाद में, यानी 24 घंटे के बाद में आप अपने बालों में शैम्पू कर लीजिए। इस तरीके से अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपके बाल जड़ से काले होंगे। और अगर आप चाहते हैं सफ़ेद बाल कवर रहे तो आप शैम्पू मत करिए, सफ़ेद बाल कवर रहेंगे, डाई के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं।